दोस्तों जितने भी courses आप करते हैं किसी भी university, किसी भी college से बहुत सारे professional courses होते और मैं जैसा हमेशा अपनी videos के माध्यम से आपको बोलता हूँ कि skilled course करने चाहिए सिर्फ आपको किताबे पढ़ने के बाद में आपने कुछ भी मां से घ्यान लिया उसको सिर्फ आप लिखकर आगे practically आपने कुछ नहीं किया तो मेरा माना है जो quality education आपके अंदर होनी चाहिए या फिर इस competitive world में जो आप बाहर निकलोगे job पाने के लिए या फिर सामने जो आपके बड़े-बड़े competitions आते हैं उन competitions को तब तक आप crack नहीं गर पाओगे जब तक उस चीज की पूरी knowledge नहीं होगी skilled आपको होना चाहिए skilled courses आपको करने चाहिए ऐसे बहुत सारे courses है अपने इंदुस्तान में जो कराए जाते हैं उन्हीं में से एक course आता है BHM दो तरास इसको आप बोल सकते हो या तो आप बोलिए इसको Bachelor of Hotel Management या आप कहिए B.Sc. in Hotel Management क्या है difference दोनों के अंदर B.Sc. Hotel Management करें या BHM करें दोनों में difference क्या है duration कितना है दोनों का कौन सी अच्छी universities है कौन से अच्छे colleges है किस country से करें क्योंकि ये course बहुत सारी countries में कराया जाता है बहुत सारे students हर साल diploma, certificate या फिर ये बैसले डिगरी करने के लिए जाते हैं abroad में खास करें सिंगापूर में जाते हैं जैसे मैंने पहले बहुत सारी videos बनाई हैं सिंगापूर में hotel management course कैसे कराया जाता है हिंदुस्तान में अपने इंडिया में ऐसी बहुत सारी private universities हैं जहांसे आप hotel management course कर सकते हो और बहुत अच्छे-च्छे placements भी मिलते हैं और ऐसा भी नहीं के fees लाखों में आपको देनी होगी ऐसी बहुत सारी चीजों पर आज मैं discuss करूँ आपने इस वीडियो में क्योंकि हमारी पिछली कई सारी videos में आप लोगों ने जो सवाल पूछे कि सर वीडियो बनाई है BHM पर क्योंकि BHM में हमें admission लेना है कौन सी best university रहेगी इन सब पर discuss करते हैं और ज्यादा कुछ जानने के लिए दोस्तों बने रही है हमारी इस वीडियो के सारी नमस्का दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने इस YouTube चैनल पर जिसका नाम है University India मेरा नाम है विरिंदवर्मा जैसे आप सभी जानते हैं हम देश-विदेश की universities, colleges उनके courses को explore and review करते हैं और आपको बताते हैं सब कुछ जो आप जानना चाहते हैं दोस्तों Bachelor of Hotel Management BHM आप short में इस course को बोल सकते हो या B.Sc in Hotel Management भी आप इसको कह सकते हो डिपेंड करता है कौन सी university किस चीज में आपका admission ले रही है पर मेरी advice आपको यही है कि आप जब admission ले Bachelor of Hotel Management BHM नॉर्मल course यह है आप इसी में आप admission ले skilled course है आपको यह course करने के बाद में practically जो होगा आगे जाकर hospitality line में या hotels line में वह practical ही जो आपने सीखा होगा वही आपके काम आएगा किताबी ग्यान इतना ज़्यादा काम इसमें नहीं आता है आपके लिए बड़ी-बड़ी universities हैं बहुत बड़े-बड़े colleges हैं पर उसके अंदर आप यह ज़रूर देख लें kitchen जो वो लोग बनाते हैं या फिर एस्ट्रो टाइप का जो लुक देते हैं या फिर कितने अच्छे से hospitality आपको सिखाई जा रही है आपको यह चीज दोस्तो पता होनी चाहिए और अगर मेरा मानना है किसी भी college university में आपने admission लिया और यह सब facilities अवलेबल नहीं है तो वहाँ से आप करनी काट लेइन चाहिए जल्द से जल्द वहाँ से आपको निकल जाना चाहिए वरना आपको problem हो सकती है दोस्तो क्योंकि जैसे आपी course कर लेते हैं तो कुछ job के अच्छे-च्छे options आपके सामने आते हैं कौन-कौन से आते हैं किचिन शेफ बन जाते हैं जो शेफ की बहुत अच्छी खादी सैलरी होती है लाखों तक सैलरी होती है परबंद की उनकी डिपेंड करता है कितनी अच्छी knowledge आपको है फ्रेंट डेस्क आफिसर आप बन सकते हैं फ्रेंट डेस्क की अगर अच्छा नहीं होगा टूरिजम फैलेगा, जहाँ-जहाँ टूरिस्ट स्पोर्ट बनेंगे जहाँ-जहाँ लोग घुमने जाएंगे वहाँ-वहाँ इस कोर्स की बहुत दिमांड है और यह ऐसा कोर्स है जो कभी भी खतम होने वाला नहीं है बहुत सारे job की option है, बहुत सारे hotels है, आप आपने देश में गोवा में बात करें, तो hospitality industry बहुत आगे है, आप अंडबानी को बार में देखें, बहुत सारे hotels है, hotels हर जगा है, कहा नहीं है, कश्मीर में भी है, आपने Commonwealth जब game हुए तब अपना जो ये hospitality के जितने भी जो पास के बीचम students थे, उनकी बहुत demand आई थी, आप चाहे तो सिंगापूर चले जाए, सिंगापूर बहुत बड़ी एक market है, hospitality industry की बहुत बड़ी एक market है, आप इसमें accounting manager जॉब कर सकते हैं, कि पूरे hotel का पूरे ही चीजों को देखना, जो accounting manager बनते हैं, उनकी बहुत अच्छी कासी salary होती है, आप executive housekeeper बन सकते हो, course complete करने के बाद में, आप catering officer बन सकते हो, साथ में cabin crew भी आप बन सकते हो, अब आप ये सब बनतो जाओगे, ये सब job आपको मिल भी जाएगी, पर ये सब job मिलने से पहले, आपको जो रास्ता तै करना होगा, जो अपना सफर तै करना होगा, वो होता है, admission लेना और उसे आगे बढ़ाना, अब उसको आप कैसे बढ़ाओगे, आप वो भी थोड़ा समझ लीजिए, दोस्तों सबसे पहले तो आप जान लीजिए, duration क्या होता है, course को complete करने के लिए, duration आपको पता होना है, जैसे कि आप B.TEC करते हो, चार साल का होता है, But exceptional, बहुत सारे cases होते हैं, B.TEC उसमें आता है, और उसी में B.H.M.B. आता है, Bachelor of Hotel Management, चार साल का होता है दोस्तों, एक course वैसे, बहुत सारी universities B.H.M. करवाती है, मतलब B.H.C. in Hotel Management करवाती है, वो तीन साल का course करवाती है, और मैं एक बात और आपको बता दूँ, आपने डिप करें, जाकर देखें, और खास करके ये जरूर देखें, जो H.M. की जो पूरी building बनी है, उन लोगों की, kitchen देखें, kitchen किस type क्यों बना रखें है, restaurant किस type का बना रखा है, आपको मतलब की practically क्या कुछ सीखने वाले हो उस university में admission लेने के बाद, जब भी आप किस university में admission लेते हैं, आप गई admission cell में, तो वो पूरी university आपको घुमाएंगे दोस्तों, और पूरी university घुमने से अच्छा है, आप सिर्फ उन चीजों को देखें, जहां पर आप अपने course के लिए वो study करने वाले हैं, सिर्फ किताबी पढ़ाई से, सिर्फ वो किताबे आपको पढ़ाना शुरू क और कुछ सिखाएं नहीं practically तो आपके साथ समस्या हो सकती है, सबसे पहली बात जो मैंने आपको बताया कि ये तीन साल का होता है, बलब चार साल के program exactly है ये, आप bachelor of order alignment करते हैं, BSC, HM लोग को तीन साला करवा देते हैं, और अगर आप letter entry में जाते हैं, तो एक साल कम हो जाता 50% marks आपके minimum होनी चाहिए, और एक जो mandatory जो ज़रूरत है English आपको आनी चाहिए, क्योंकि आप एक hotel industry में जाने वाले हैं, English आपको आनी चाहिए, English आपको नहीं आती है, आप सीख लें English को बहुत अच्छी बात है, बहुत सारी बड़ी-बड़ी institutions खुले हुएं, जो आपको English सिखाएंगे, साथ में ही आप जब भी admission लेंगे, direct admission भी होते हैं, entrance based भी होते हैं, entrance तो बहुत कम universities लेती हैं, direct admission private universities ले दे देंगी, बहुत सारे private universities के बारे में पहले हमने वीडियो बनाया था, कौन-कौन से अच्छी universities हैं, उनमें आप admission ले सकते हैं, या admission लेने में आप हमा university से, तो भी आप हम WhatsApp कर सकते हैं, हम आपको बताएंगे, direct admission आपका असानी से हो जाएगा, अब जब आप admission ले लेंगे, तो एक question आता है, fees कितनी होगी, दोस्तों, fees 50,000 रुपे पर year से लेकर, 5,000 रुपे पर year तक fees हो सकती है, 50,000 से एक लाके बीच में, पर year में आपको अच options दे देगे, इसके अंदर जो subjects आते हैं, या streams की बात अगरम करें, तो इसमें foundation course होता है, food and beverage को लेकर, जो food and beverage में services आप कैसे करेंगे, साथ में foundation course होता है, आपका front office को लेकर, front office में मतलब किस तरह से present करेंगे, अपने आपको, आप, front desk को आप कैसे देखेंगे, hotel engineering एक अलग communication skills रिकाई जाती है, इसकंदर आपको food safety and quality के बारें बताया जाता है, आपको research methodology बतायाता है, इसमें बहुत कुछ पढ़ानी चीज़े हैं, दोस्तो, management tourism बताएंगे आपको, कि tourism को management किस तरह देखा जाता है, human resource and management बताएंगे आपको, accounting management बताएंगे, आपको बहुत सारी लो के लिए, कोई फायदा उससे होगा नहीं, आप course तो complete कर लोगे, बट course complete करने के बाद में कहीं पर भी आपकी नौकरी नहीं लगेगी, और उसके लिए मैंना फिर बताता हूं दोस्तों कर आप चाहते हैं, short term courses करना, certificate, diploma करना, आप Singapore चले जाएंगे, Singapore में बहुत सारे अधले वीडियो बनाए हैं, जो की आपकी intention बहर करवाएंगे, Singapore में करवाएंगे, दूसरी अला country में करवाएंगे, मौरेशिस में करवाएंगे, ऐसे बहुत सारे options होते हैं, उनमें भी आप admission ले सकते हैं, कोई भी किसी तरह की जानकारी आप चाहते हैं, hotel management को लेकर, किसी टॉपिक पर चाहते हैं, बैटलर आफ होटल मेनेजमेंट के बारे में किस टॉपिक पर नेक्स वीडियो चाहते हैं, आप ज़रूर बताएं, हम वीडियो लेकर आएंगे, और आपके हर तरह के doubts को clear करने के हम कोशिश जरूर करेंगे, साथ में दोस्तों हमारी वीडियो को आपके लेकर आसके सबसे पहले, बहुत शुरूर दोस्तों नेवाद, हमारी इस वीडियो के साथ बढ़े रहने की लिए।